हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी मस्त होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर आप लोगों को S W S W U versus M A R की ड्रीम इलेवन की प्रिडिक्शन देने वाले हैं। सबसे पहला काम आप सभी का रहेगा कि आप लोग वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखेंगे, ताकि जितने कुछ मैं समझाने की कोशिश करूँगा, मैं आपको कुछ भी रिकॉर्ड्स बताऊँगा, वो सभी चीज़ें आप सभी एक बार से समझ पाओगे। और आप सभी जब रिकॉर्ड्स को जान लोगे, समझ पाओगे, तो आपकी टीम काफ़ी बेहतर बनेगी। क्योंकि देखिए दोस्तों, किसी काम को करने से पहले अगर उस चीज़ के बारे में हम लोग पूरा डिटेल निकाल के रख लेते हैं अपने पास, फिर उस काम को अगर करते हैं तो हमारा काम बिना डिटेल निकाले के मुकाबले में काफ़ी अच्छा बनेगा और उस काम में काफ़ी अच्छा हमें सक्सेस भी मिल सकता है, काफ़ी अच्छा काम भी होगा। तो उसी तरह से ये भी है, हमें पहले टीम बनाने से पहले हमें कुछ रिकॉर्ड्स को जानना ज़रूरी है और क्या-क्या जानना ज़रूरी है वो सभी चीज़ें आप सभी को इस वीडियो में बताया जाएगा। तो हमने स्टार्टिंग में बताया था कि आपको सबसे पहले काम यही है कि लास्ट तक वीडियो देखना है, जितने कुछ समझाऊंगा सब कुछ समझते चलना लाइनअप के साथ। दूसरा काम आप सभी का, अगर आप में से कोई भी बंदा नया आया है हमारे इस चैनल पर तो भाई इस वीडियो को एक लाइक कर देना, साथ ही साथ हमारे इस चैनल से जुड़ जाना, यानी कि चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल वाले नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना, ताकि हमारी जो नेक्स्ट वीडियो की प्रिडिक्शन बनेगी उसका नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में चला जाए और आप उस वीडियो को भी देखकर कुछ अच्छा बढ़िया प्रॉफिट कमा सके। देखिए सबसे पहले तो हम रिकॉर्ड्स को जानते हैं, दोनों ही टीम कैसा परफॉर्मेंस करते हुए यहाँ पर आकर पहुँची है, क्या परफॉर्मेंस रहा है दोनों टीमों के बीच में और क्या परफॉर्मेंस है इस टीम का। SWU की बात कर ले, पाँच मैच में से सिर्फ एक मैच को लॉस की है। MAR की बात कर ले, पाँच में से इन्होंने भी सिर्फ एक मैच को लॉस किया है। ए का मतलब होता है ये मैच डाई हो चुका था, बारिश की वजह से ये मैच बंद कर दिया गया था, रद्द हो गई थी। दोनों ही टीम आपस में आज के दिन भिड़ने वाली है और दोनों ही टीम का परफॉर्मेंस बिल्कुल बराबर का है। तो आप लोग इस टीम के लिए पाँच छः का कॉम्बिनेशन बना सकते हैं या फिर सात चार की तरफ भी जा सकते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पर हमें मालूम करना है कि आज की हमारी पिच रिपोर्ट क्या रहेगी। देखिए पिच रिपोर्ट अगर आप लोग मालूम कर लेते हैं तो आपकी टीम बहुत ही बेहतर बनेगी और उसी के हिसाब से आप लोगों को प्लेयर को किस सेक्शन से ज़्यादा लेना है वो सब कुछ मालूम चल जाएगा। देखिए बॉलिंग पिच है आज का हमारा यहाँ पर मालूम चला है। दूसरी ओर से अगर बॉलिंग पिच है तो यहाँ पर रन भी काफ़ी कम बनेगा। तो यहाँ पर आप सभी देखिए सिर्फ इक्यानवे रन ही बन पाएंगे। यहाँ पर एवरेज रन जो है इक्यानवे है, पर मैक्सिमम रन डेढ़ सौ या फिर मान लीजिए एक सौ दस बीस तक बन सकता है। अगर विकेट कम गिरेगा तो रन ज़्यादा बढ़ेगा और अगर विकेट ज़्यादा गिर जाती है तो रन इक्यानवे बानवे बानवे पे ही अटक सकती है। दूसरी छोर से देखा जाए कि इस पिच के ऊपर गेंदबाजों ने क्या परफॉर्मेंस किया है और किस गेंदबाजों ने ज़्यादा विकेट निकाला है, तो देखा जाए रिकॉर्ड्स के हिसाब से यहाँ पेसर्स ने ज़्यादा विकेट निकाला है और टोटल विकेट की तरफ ध्यान दिया जाए तो देखिए यहाँ पर आप सभी देख पा रहे होंगे कि टोटल विकेट 27 लिए गए हैं, ठीक है। और 21 ने पेसर्स ने निकाला और स्पिनर्स ने सिर्फ 6 विकेट। तो स्पिनर्स इस पिच के ऊपर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं विकेट के लिए और पेसर बिल्कुल भी स्ट्रगल नहीं करते हैं, उनको आराम से बेफिक्र होते हुए विकेट मिल जाता है। तो पेसर्स को आप लोग यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा रखेंगे अगर गेंदबाजों में अगर, अगर आप लोग रखते हैं तो, ठीक है। दूसरे छोर से यहाँ देखा जाए तो हेड टू हेड आमने सामने ये टीम 4 बार भिड़ी है, जिसमें से SWU ने 3 बार विन किया है और काफ़ी आगे चल रही है और MAR सिर्फ एक बार विन करते हुए काफ़ी पीछे चल रही है। तो आप सभी यहाँ पर भी रिकॉर्ड्स के हिसाब से देख सकते हैं कि SWU जो है काफ़ी तगड़ी टीम है MAR के मुकाबले में। तो आप लोग MAR के खिलाड़ियों को कम से कम रखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। दूसरी छोर से यहाँ देखा जाए तो बैटिंग, बॉलिंग, ऑलराउंडर और ये विकेट कीपिंग, ये 4 सेक्शन हमें मिले हैं और हमें मालूम चल चुका है कि आज का भाई बॉलिंग पिच होने वाला है। तो यहाँ पर बैट्समैन जो हैं काफ़ी फ्लॉप नज़र आने वाले हैं, क्योंकि भाई बैट्समैन यहाँ स्ट्रगल करते हुए दिखाई देंगे और बनेगा है नहीं स्कोर, तो बैट्समैन को कम से कम रखेंगे और ऑलराउंडर या फिर बॉलर की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा जाएंगे, ठीक है। देखिए सबसे पहले तो विकेट कीपिंग वाले सेक्शन से हमें एक प्लेयर को रखना ज़रूरी है। देखिए विकेट कीपिंग वाला सेक्शन वाला भी मतलब बैट्समैन ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें एक बैट्समैन को सिलेक्ट करना है जो कि विकेट कीपिंग भी करे और वो बैटिंग करने का उसको मौका भी मिले और उसके ज़रिए हमें पॉइंट भी मिले। ये तीन चीज़ हर खिलाड़ी में आप लोग ज़रूर ढूंढिएगा ताकि उस मैच में हमें अच्छा पॉइंट स्कोर हो और हम काफ़ी अच्छा अपना किस्मत को सुधार सकें, ठीक है। देखिए सबसे पहले एन महर की बात कर लें, काफ़ी हाई परसेंटेज है और साथ ही साथ परफॉर्मेंस भी काफ़ी हाई चल रहा है। देखिए जिसका परफॉर्मेंस हाई चलता है उसका परसेंटेज हाई हो ही जाता है, चाहे वो ख़राब खिलाड़ी हो चाहे अच्छा खिलाड़ी हो, ठीक है। पहली बात तो ख़राब खिलाड़ी उस फॉर्मेट तक खेलने का उसका रुतबा नहीं होगा और उस फॉर्मेट तक जाने में वो कहीं ना कहीं छटा जाएंगे अगर वो ख़राब खिलाड़ी होते तो। बस परफॉर्मेंस ख़राब होती है, खिलाड़ियाँ ख़राब या प्लेयर्स खिला मतलब ख़राब नहीं होते। परफॉर्मेंस कभी अप डाउन होते रहता है, तो उसके ऊपर आप लोगों को ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। देखिए जिस परफॉर्म जिस खिलाड़ी में, जिस प्लेयर में अभी इनफॉर्म चल रहा है, यानी कि जो प्लेयर अभी अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए चल रहा है, उसकी तरफ हमें ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है, चाहे उसका परसेंटेज नब्बे परसेंट हो, हंड्रेड परसेंट हो या फिर एक परसेंट हो, हमें परसेंटेज से लेना देना नहीं है। बस परफॉर्मेंस देखना और इनफॉर्म प्लेयर को ज़्यादा से ज़्यादा अपने टीम के लिए रखना है ताकि हमारी टीम बेहतर बने और हमें अच्छा प्रॉफिट हो। क्योंकि देखिए हम अपना इसमें समय लगा रहे हैं और समय हमेशा कीमती होता है, क्योंकि एक जो समय होता है वो गुजर जाने के बाद दोबारा कभी नहीं मिलने वाला। तो आप लोग अपना समय हमेशा सही जगह पर यूज़ करें और आप लोग इस वीडियो में आए हो कुछ सीखने के मोटिव से, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखते चलना और किस तरीके से हम टीम को लेते हैं यहाँ पर देखते चलना। देखिए सबसे पहले हम लोग मालूम किए हैं कि भाई बॉलिंग पिच होने वाली है, तो इससे आप लोग इतना आइडिया लगा सकते हैं कि बॉलिंग पिच पर है तो यहाँ पर एवरेज रन भी कम बनेगा, क्योंकि यहाँ पर बैट्समैन स्ट्रगल करते हुए दिखाई देंगे। तो किसी बैट्समैन मतलब किसी भी बैट्समैन के द्वारा ज़्यादा बड़ा स्कोर यहाँ पर होते हुए नहीं दिखाई देने वाला। तो आप लोग बैट्समैन को कम से कम रखिए, ऑलराउंडर या फिर बॉलर की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा जाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आप लोग को समझा दिए। एन मेहर की बात किया जाए तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। दूसरी छोर से यहाँ पर कृष्णन भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, पर कृष्णन काफ़ी सारे मैचों में फ्लॉप भी हुए हैं भाई। तो आपको ध्यान देना है कि जो प्लेयर परफॉर्मेंस कर रहा है पर उसका किसी किसी मैच में फ्लॉप हो जाता है, तो आपको ये चीज़ ध्यान देना है। मेरे हिसाब से MAR के खिलाड़ी जो है एन मेहर आप लोगों के लिए बेस्ट होगा विकेट कीपिंग वाले सेक्शन। इतना कुछ आप लोगों को समझ में आ गया तो आप लोग एन मेहर की तरफ ज़रूर जाएंगे। बैटिंग वाले सेक्शन की बात कर लिया जाए, यहाँ पर यू सलीम ऊपर की ओर आप लोग को दिख रहे होंगे, टॉप ऑर्डर बैट्समैन, काफ़ी बड़ा प्लेयर है एम यू MAR का। दूसरी छोर से SWU की बात कर लें, एम को क्यूसिम आप लोग के लिए काफ़ी बढ़िया होगा। एच मुगल परफॉर्मेंस कुछ डाउन चल रहे हैं मुगल जी के। यहाँ पर सुलेमान की बात करें, सुलेमान भी ठीक ही ठाक खेल रहा है। नीचे के प्लेयर की तरफ चलते हैं, नीचे में यहाँ पर एम ए मोहम्मद दिख रहे होंगे और, और भी बैट्समैन है जो कि अनअनाउंस नहीं करने वाले। तो नीचे के बैट्समैन की तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं देना, आप लोग ऊपर की ओर आइए और चाहो तो एक छोर से एम क्यूसिम एम कसीम की तरफ जाइए और दूसरे छोर से MAR के खिलाड़ी हैं जो यू सलीम, ये दो प्लेयर आप लोग अपने बैटिंग वाले सेक्शन में ज़रूर रखेंगे। देखिए बैटिंग यहाँ पर थोड़ा स्ट्रगल करते हुए दिखाई देंगे बैट्समैन, पर यहाँ पर ये दोनों जो खिलाड़ी आप लोग को बैटिंग वाले सेक्शन से अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं, क्योंकि ये काबिलियत खिलाड़ी है, काबिलियत है इनके अंदर और किस परफॉर्मेंस में किस पिच के ऊपर कैसा परफॉर्मेंस करना है सब कुछ इनको मालूम है। तो मेरे हिसाब से ये दो प्लेयर आप लोग को बैटिंग वाले सेक्शन से ज़रूर रखने चाहिए। मैं ऑलराउंडर प्लेयर की बात करना जा रहा हूँ अभी। अब देखिए ऑलराउंडर प्लेयर की यहाँ पर बात कर लिया जाए, एफ मुगल आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ा प्लेयर है और आप लोगों के लिए ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी भी हो सकता है भाई। देखिए आप लोग ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी का भी ध्यान रखा करें। ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी उसे ही कहते हैं जो कि ख़राब परफॉर्मेंस कर रहा हो और अचानक से अच्छा परफॉर्मेंस करके आप लोगों को ड्रीम इलेवन करीब ले जा सके रैंक वन की तरफ और आप लोग काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कमा सके। तो ये दो प्लेयर ऊपर के एज ए अजमल और मुगल, एफ मुगल, ये दो प्लेयर आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ा प्लेयर होगा। और इन दोनों ने, इन दोनों मतलब फॉर्मेट इनका बताया जाए बैट्समैन है प्लस यहाँ पर दोनों ही पेसर गेंदबाज है। तो हमने स्टार्टिंग में बताया था कि पेसर्स इस पिच के ऊपर बहुत ही बड़ा भूमिका निभाते हैं अच्छा परफॉर्मेंस करने का, तो ज़रूर रखिएगा। दूसरे छोर से यहाँ पर जे सिंह की तरफ जाइए, जे सिंह की काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस चल रही है, अपने टीम में आप लोग इसको रखने का रिस्क ले सकते हैं। अब देखिए दोस्तों हम लोग यहाँ पर तीन बैट्समैन और यहाँ पर एक स्पिनर की तरफ भी अगर आप लोग चाहो तो जा सकते हैं। देखिए हमने कहा था कि स्पिनर इस पिच पर स्ट्रगल करते हुए दिखाई देते हैं पर विकेट भी मिलता है, तो आप लोग एक स्पिनर्स की तरफ भी यहाँ पर जा सकते हैं, आई अमीर की तरफ। ये चार ऑलराउंडर प्लेयर अपने अपनी टीम में आप लोग ज़रूर रखेंगे, ये चारों आप लोगों को बड़ा परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। अगर एक दो फ्लॉप होता है तो कोई बात नहीं, हम आपको दूसरी टीम भी बनाकर दे देंगे। पर यहाँ पर देखिए बॉलिंग वाले सेक्शन की बात कर लिया जाए तो सबसे पहले पी पर व्यापारी, ये दो ये प्लेयर आपके लिए काफ़ी बढ़िया है। यू उल्लाह खान, ये दो प्लेयर आप लोगों के लिए काफ़ी बढ़िया है, क्योंकि देखिए ये दोनों ही पेसर गेंदबाज है और अच्छा परफॉर्मेंस किया है इन्होंने। और SWU के ये लोग खिलाड़ी हैं और SWU के प्लेयर्स के अभी काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस चल रहे हैं और इस MAR के ख़िलाफ़ में बहुत बार इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया भी है और इस मैच में भी शायद वापसी करते हुए दिखाई दे, तो आप लोग अपनी टीम में ज़रूर रखिएगा। MAR के वकालपति, इसको अपनी टीम में आप लोग रखिए, पेसर गेंदबाज है, अच्छा परफॉर्मेंस करने के ज़्यादा चांस है। दूसरे छोर से अगर आप लोग रखना चाहते हैं एक और प्लेयर की, वकास खान की तरफ जा सकते हैं, ये भी पेसर गेंदबाज हैं। पर यहाँ पर देखा जाए मेन बात ये उठ के आता है दोस्तों, मेन मुद्दा ये है कि ये थोड़ा सा भाई रिस्की हो सकता है, क्योंकि इसको दो तीन मैचों से मौका नहीं मिला और अचानक से आज के मैच में मिलता है मौका, तो इनके खिलाफ में काफ़ी तगड़ी टीम है जो कि S U S W U इनको कई मरतबा मात दे चुकी है, मतलब हरा चुकी है। तो ये शायद अच्छा परफॉर्मेंस ना कर पाए, तो आप लोग एस डब्ल्यू के ही खिलाड़ी की तरफ जा सकते हैं, जो कि आप लोगों के लिए यहाँ पर एक शाह हो सकते हैं। पेसर गेंदबाज इन्होंने भी है, या फिर आप लोग जाओगे तो MAR के तो ए हसन की तरफ जा सकते हैं। तो ए हसन आप लोग के लिए बेस्ट होगा, क्योंकि MAR के खिलाड़ी हसन का परफॉर्मेंस अभी फ़िलहाल ही में इनफॉर्म प्लेयर और विकेट लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो आज की हमारी यही ड्रीम टीम होने वाली है और यही टीम रहेगी। अगर इसमें से कुछ भी चेंज होता है, कोई भी प्लेयर चेंज होता है, तो आप लोग को दूसरी टीम टेलीग्राम के ज़रिए दे दी जाएगी। तो जल्दी से जाकर टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना और जल्दी जाओ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, जल्दी से जाके ज्वाइन कर लो और साथ ही साथ इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि देखिए अगर आप लोगों को फाइनल टीम चाहिए तो टेलीग्राम को ज्वाइन करना पड़ेगा, क्योंकि इनमें से कुछ खिलाड़ी ऐसे हो सकते हैं जो कि किसी कारण से उनको खेलने का मौका ना मिले, जिन्होंने जिनको हमने लिया है, तो भाई कुछ भी हो सकता है, इसीलिए आप लोग को ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है। तो तुरंत जाकर टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करो और उसके बाद हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो और आप लोग को फाइनल टीम वहीं पर दे दी जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लिया जाए तो सबसे पहले एम अजमल की तरफ आप लोग ज़्यादातर ध्यान दें, क्योंकि देखिए अजमल पेसर गेंदबाज है और प्लस ऑलराउंडर बैट्समैन भी है, काफ़ी अच्छा प्लेयर भी है और इसके अंदर काफ़ी काबिलियत है और युवा खिलाड़ी तो युवा खिलाड़ी है नहीं ये कि इसके अंदर उतना समझ वमझ नहीं है। तो मेरे हिसाब से कैप्टन आप लोग के लिए ये बेहतर होगा। वाइस कैप्टन अगर आप लोग परीरा की तरफ जाते हैं तो और भी बेस्ट हो सकता है, क्योंकि बॉलिंग सेक्शन वाले बॉलिंग वाले सेक्शन में इनका परफॉर्मेंस काफ़ी हाई चल रहा है और SWU के काफ़ी बड़े प्लेयर हैं और परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा इनफॉर्म प्लेयर। हमने स्टार्टिंग में कहा था आप लोग दो मिनट पीछे लेके चलिए अपने माइंड को, और वहाँ पर हमने स्टार्टिंग में बताया था कि आप लोग सिर्फ इनफॉर्म प्लेयर की तरफ ज़्यादा ध्यान देंगे, यानी कि जो प्लेयर अभी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है उसकी तरफ आप लोग ज़्यादा ध्यान देंगे और उसको हमने वाइस कैप्टन के लिए सेलेक्ट किया है। ये हमारा कैप्टन वाइस कैप्टन रहेगा। अब अगर इसमें से भाई कुछ भी चेंज होगा तो आपको फाइनल टीम टेलीग्राम पर ही दी जाएगी। तो जल्दी से जाकर टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करो, उसके बाद हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। मिलते हैं आप सभी से अगले प्रिडिक्शन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।